दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि pm kisan samman nidhi योजना का बेनिफिशियरी स्टेटस अब आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड, बहुत सारे लोग बेनिफिशियरी स्टेटस पहले चेक करते थे तो मोबाइल नंबर के द्वारा बेनिफिशियरी स्टेटस चेक कर लेते थे, लेकिन फ्रेंड अब जब आप बेनिफिशियरी स्टेटस चेक करने जाते हैं तो वहाँ पर केवल एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर लिख रहा है, मतलब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके और कैप्चा डाल के गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करेंगे और आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, उसके बाद आपका स्टेटस शो होगा। मतलब इसके पहले ऐसा नहीं था, इसके पहले आप केवल आधार नंबर डाल देते थे, अकाउंट नंबर डाल देते थे, मोबाइल नंबर डाल देते थे तो आपका स्टेटस शो हो जाता था। लेकिन फ्रेंड कुछ दिनों से रजिस्ट्रेशन नंबर और मोबाइल नंबर से दिखा दे रहा था, तो बहुत सारे लोगों को तो रजिस्ट्रेशन नंबर पता ही नहीं है, वो अपना मोबाइल नंबर डाल के स्टेटस चेक कर लेते थे। लेकिन फ्रेंड यहाँ पे अब देख सकते हैं एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर, केवल रजिस्ट्रेशन नंबर ही दे रहा है ऑप्शन, अब मोबाइल नंबर से भी नहीं आप चेक कर सकते। कुछ लोगों के पास ही रजिस्ट्रेशन नंबर है, बहुत सारे लोगों के पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, तो वो लोग स्टेटस कैसे चेक करेंगे, वो लोग घबरा जा रहे हैं कि स्टेटस अब कैसे चेक होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर, तो आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे निकाल लेना होगा। तो नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक कर देना होगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर और आधार नंबर, तो आधार नंबर वाले इस पर क्लिक कर देना होगा और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना होगा। आधार नंबर डालने के बाद ये जो कैप्चा है, कैप्चा डाल के गेट मोबाइल ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना होगा। गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। देख सकते हैं लिख रहा है OTP has been sent your Aadhaar registered mobile number. तो आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल करके गेट डिटेल पर क्लिक कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास मोबाइल नहीं है, आप बिना ओटीपी के ही गेट डिटेल पर क्लिक कर सकते हैं। तो गेट डिटेल पर मैंने क्लिक कर दिया। तो फ्रेंड बिना ओटीपी डाले ही आप गेट डिटेल पर क्लिक कर देंगे तब भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा नाम आ चुका और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका। इस रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको कहीं पर नोट कर लेना होगा या इसे आप कॉपी भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जल्दी से कॉपी कर ले रहा हूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ से मैं बैक कर ले रहा हूँ और बैक आने के बाद फिर से आपको बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक करना होगा और बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना होगा और ये जो कैप्चा है, कैप्चा डाल के गेट ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना होगा। गेट ओटीपी पर जब आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे नीचे लिख रहा है OTP will be sent to your e KYC registered mobile number. तो फ्रेंड यहाँ पर ये बोल रहा है कि आपने जब ई केवाईसी करवाया था जिस मोबाइल नंबर से, उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डालेंगे तभी आपका आ, मतलब यहाँ पे स्टेटस शो करेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और कैप्चा डाल के गेट ओटीपी पर क्लिक कर दे रहा हूँ।
गेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं OTP has been sent at mobile number, last का फोर डिजिट यहाँ पे शो कर रहा है कि इस मोबाइल पर ओटीपी गया है। उस ओटीपी को जब आप डालेंगे तभी आपका यहाँ पे दिखाएगा। तो यहाँ पे मैं ओटीपी डाल करके गेट डाटा पर क्लिक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने ओटीपी डाल दिया। अगर आप विदाउट ओटीपी गेट डाटा पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका स्टेटस नहीं शो करेगा। तो यहाँ पे आपको ओटीपी डालना पड़ेगा, उसके बाद गेट डाटा पर क्लिक कर दीजिएगा। और गेट डाटा पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा, डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, कब आपने रजिस्ट्रेशन किया था वो आ जाएगा, आपका नेम आ जाएगा, देख सकते हैं फार्मर का नेम, उसके बाद एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा और मोबाइल नंबर यहाँ पे शो करेगा। तो फ्रेंड इसके पहले आपका पुराना वाला मोबाइल नंबर जब आपने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया होगा उस समय जो मोबाइल नंबर दिए थे वो यहाँ पे शो कर रहा था, लेकिन फ्रेंड अब ऐसा नहीं है। अब आप जिस मोबाइल नंबर से आपने ई के वाई सी करवाया था वही वाला मोबाइल नंबर यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा सा नीचे आते हैं और नीचे आने के बाद यहाँ पे एलिजिबिलिटी स्टेटस में इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं लैंड सीडिंग में यस लिख रहा है, ई के वाई सी भी यस यहाँ पे लिख रहा है और Aadhaar bank account seeding status में भी यस लिख रहा है। और last e KYC completion date यहाँ पे चौदह दो दो हज़ार बाईस को यहाँ पे लास्ट ई के वाई सी हुआ था। उसके बाद यहाँ पर यहीं से आप चेक भी कर सकते हैं कि आपके बैंक अकाउंट से आधार सीडिंग है या नहीं है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिस्ट ऑफ इंस्टॉलमेंट डिटेल्स, तो यहाँ पे तेरहवां किस्त मेरा आ चुका है, देख सकते हैं सत्ताईस दो दो हज़ार तेईस को। अगर आप बारहवां किस्त देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए और बारहवां किस्त इस पे तो देख सकते हैं यहाँ पे बारहवां आ चुका, देख सकते हैं ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस को यहाँ पे ग्यारहवां किस्त आया है। इसी तरह से जिस भी किस्त को अगर मान लीजिए आप पहला किस्त देखना चाहते हैं कि कब मेरा आया है, देख सकते हैं पहला किस्त आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पेमेंट यहाँ पे देख सकते हैं दो एक दो हज़ार बीस को यहाँ पे आया है। मतलब इस तरह से आप जो भी किस्त अगर आप देखना चाहते हैं उस किस्त को आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से नए तरीके से आप बेनिफिशियरी स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।